नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Tata Intra V50 BS6 के Facelift वर्जन का। और अभी हाल ही में tata motors ने अपनी V50 को नए Facelift अवतार में लॉन्च किया है। और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ इस पिकअप ट्रक के बारे में बहुत सारी जानकारियां शेयर करेंगे कि आपको इस ट्रक से क्या माइलेज मिलती है, क्या क्या आपको इस ट्रक के अंदर फीचर मिलते हैं और कैसी इस ट्रक की लुक होने वाली है और क्या इसको खरीदना फायदेमंद है या नहीं। इसके अलावा गाइस, अगर आप इस ट्रक को लोन पर परचेज करना चाहते हो तो क्या आपको कम से कम Downpayment इस पिकअप ट्रक के लिए करनी पड़ेगी और फिर Downpayment करने के बाद कितनी मंथली किस्त इस पिकअप ट्रक की बनने वाली है। तो ये वाली वीडियो काफी ज्यादा मजेदार होने वाली है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखना, वीडियो का कोई भी पार्ट स्किप मत करना। और गाइज, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चले गाइज, अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू।
Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang, bang, got my hand on the trigger. The, the devil in a red dress. Call 911, I'm a killer.
तो दोस्तों, फ्रंट से इस पिकअप ट्रक का लुक कुछ ऐसा है और ये टाटा की तरफ से एक स्मॉल कमर्शियल व्हीकल है। और ये जो पिकअप ट्रक है ये आसानी से 1500 किलो का पेलोड कैरी कर सकता है। और ये जो 1500 किलो है ये गाइस ऑफिशियल है, बट यहाँ पर आप इससे ज्यादा पेलोड इस कमर्शियल व्हीकल में कैरी कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं intra v50 के इंजन के बारे में, तो आपको इस पिकअप ट्रक में चौदह सीसी का चार सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है। और ये जो इंजन है वो 79 एचपी की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है। और यहाँ पर आपको इस पिकअप ट्रक से 220 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर जो पिकअप है इस ट्रक का गाइस वो काफी बढ़िया होने वाला है। और यहाँ पर बात करें इस पिकअप ट्रक के वेट के बारे में, तो इस पिकअप ट्रक का 2960 किलो का हमें वेट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर बात करते हैं इस पिकअप ट्रक के प्राइस के बारे में, तो अब इस पिकअप ट्रक का एट लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड का एक्स प्राइस चल रहा है। और यहाँ पर अगर आप इस पिकअप ट्रक को परचेस करते हो तो ये आपको ऑन रोड लगभग नाइन लाख सिक्सटी थाउजेंड के आसपास का पड़ जाता है, वो भी On-Road Price में। और ये जो On-Road Price है वो दोस्तों आपका स्टेट टू स्टेट वेरी करता है, हर एक स्टेट में पिकअप ट्रक का On-Road Price अलग अलग है। और यहाँ पर अगर आपको इस ट्रक को लोन पर परचेस करना है तो आपको कम से कम तीन लाख साठ हजार रुपए के आसपास के Downpayment करनी पड़ेगी। अगर आप गाइस ये कर देते हैं तो पांच साल के लिए जो किस्तें बनेगी वो बनने वाली है बारह हजार आठ सौ रुपए के आसपास। और एक किस्तें गाइस आपको हर मंथ पे करनी पड़ेगी और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो आपको नाइन पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास पे करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पर आपको पिकअप ट्रक की लुक कैसी लग रही है ये आपको हमें प्लीज कमेंट करके बताना है। तो गाइस फ्रंट से इस पिकअप ट्रक का जो लुक है वो काफी शानदार है। यहाँ पर आपको फ्रंट में हैलोजन हेडलाइट देखने को मिलती है और हेडलाइट के ऊपर आपको इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। और अगर आप थोड़ा सा नीचे आते हो तो यहाँ पर आपको गाइस फोग लैम्प की स्पेस देखने को मिलती है। फोग लैम्प आपको आफ्टर मार्केट लगवाने पड़ेंगे। यहाँ पर कंपनी आपको इस मॉडल में फोग लैम्प प्रोवाइड नहीं करती है। और यहाँ पर आपको टाटा का लोगो देखने को मिलता है v50 की बैजिंग देखने को मिलती है। फिर यहाँ पर आपको काफ़ी सुंदर क्रोम ग्रिल फ्रंट में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर जो फ्रंट का लुक है गाइस वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है। यहाँ पर बात करते हैं Tyre size के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको इस पिकअप ट्रक के अंदर पाँच टायर देखने को मिलते हैं और पांचों टायर का जो साइज़ है वो सतारह इंच का है। और यहाँ पर आपको ट्यूब वाले टायर इस पिकअप ट्रक में देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ पर आपको ब्लैक कलर के रेयर व्यू देखने को मिलते हैं और यहाँ पर गाइस कूलेंट फिल करने का स्पेस है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इस पिकअप ट्रक के कैबिन के अंदर लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का ड्राइवर साइड का डोर है। यहाँ पर गाइस आपको मैनुअली ऑपरेटेड मिरर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको डोर पे बोतल होल्डर देखने को मिलेगा। यहाँ पर काफ़ी बढ़िया स्पेस हमें कैबिन के अंदर देखने को मिलता है। और यहाँ पर कुछ इस तरह की चाबी आपको intra v50 के साथ देखने को मिलेगी। और यहाँ पर आपको तीन बटन दिए गए हैं। पहला एक डमी स्विच है, सेकंड गाइस हेडलाइट का है और जो तीसरा स्विच है वो गाइस इको मोड है। अगर आपकी गाड़ी खाली चल रही है तो जब आप इको मोड में डाल के अपनी गाड़ी को ड्राइव करोगे तो आपको काफ़ी बढ़िया माइलेज इस पिकअप ट्रक में देखने को मिल जाएगा। और जो चौथा ऑप्शन है उससे आप अपनी हेडलाइट को ऊपर नीचे कर सकते हो। यहाँ पर सीट क्वालिटी की बात की जाए तो गाइस सीट क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको लेदर की सीट इस पिकअप ट्रक में देखने को मिलती है। और बात की जाए स्टेयरिंग के बारे में तो यहाँ पर गाइस कुछ इस तरह का आपको हाइड्रोलिक पावर स्टीयरिंग इस पिकअप ट्रक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको सेंटर में टाटा की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और कोई भी कंट्रोल आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलते है। बात करें इस पिकअप ट्रक के कंसोल के बारे में तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा डिजिटल कंसोल इस पिकअप ट्रक में दिया गया और यहाँ पर आपको काफ़ी सारी जानकारियाँ मिल जाती हैं, जैसे की स्पीड हो गया, टाइम हो गया, फ्यूल गेज हो गया और गियर शिफ्ट एडवाइजर हो गया और ऐसी काफ़ी सारी जानकारियाँ आपको इस पिकअप ट्रक के कंसोल में देखने को मिल जाती है। तो मेरे को तो इस पिकअप ट्रक का कंसोल काफ़ी बढ़िया लगा और आपको ये कंसोल कैसा लग रहा है ये आपको हमें प्लीज़ कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर आपको स्टीयरिंग व्हील पे लेफ़्ट साइड में वाइपर का टोगल स्विच मिलता है और यहाँ पर आपको राइट साइड में हेडलाइट और इंडिकेटर को ऑपरेट करने का टोगल स्विच देखने को मिल जाता है। गियर बॉक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है इस पिकअप ट्रक में और जो गियर बॉक्स है वो गाइस आपको डैशबोर्ड में देखने को मिल जाता है। तो उससे काफ़ी सारी स्पेस जो है वो कैबिन में क्रिएट हो जाती है और यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग वाला सॉकेट देखने को मिलता है। तो गाइस आप काम के समय अपने फ़ोन को आसानी से चार्ज कर सकते हो। और यहाँ पर आपको intra v50 में एसी नहीं मिलता, वो गाइस ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो उसको लगवा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको डैशबोर्ड में कुछ स्पेस मिल जाती है, अगर आप चाहें तो अपने कुछ कीमती सामान यहाँ पर रख सकते हैं और इसको गाइस आप आसानी से लॉक कर सकते हो। बात करें पैसेंजर साइड के डोर की तो जैसा डोर हमें ड्राइवर साइड देखने को मिलता है वैसा ही सेम डोर आपको पैसेंजर साइड देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको बोतल होल्डर स्पेस देखने को मिलती है और आपको मैनुअली ऑपरेटेड मिरर देखने को मिल जाते हैं। दूसरा यहाँ पर आपको पैसेंजर के लिए ग्रैब रेल देखने को मिलती है, तो उबड़ खाबड़ रस्तों में गाइस ये चीज़ काफ़ी ज़रूरी हो जाती है। यहाँ पर आपको सेंटर में कैबिन लैंप देखने को मिलती है और यहाँ पर आपको सनशेड भी देखने को मिलती है। तो गाइस अगर आप काफ़ी दोपहर में इस पिकअप ट्रक को ड्राइव कर रहे हो तो इस चीज़ से जो आपकी ड्राइविंग है वो काफ़ी आसान हो जाती है। बाकी यहाँ पर तीन लोग आसानी से इस पिकअप ट्रक में बैठ सकते हैं।
और यहाँ पर बात करते हैं लेग स्पेस के बारे में तो यहाँ पर गाइस कैबिन में काफ़ी अच्छी लेग स्पेस है। यहाँ पर गाइस आप देख सकते हैं कि हमें कैबिन में काफ़ी अच्छी स्पेस प्रोवाइड की हुई है। इसके अलावा यहाँ पर आपको पीछे देखने के लिए शीशा भी दिया हुआ है। तो गाइस आपके ट्राले में क्या क्या सामान रखा हुआ है तो यहाँ से आप उस चीज़ पे निगरानी कर सकते हैं। intra v50 की माइलेज के बारे में अगर बात करें तो गाइस अगर आप फुल लोड करके इस पिकअप ट्रक को चला रहे हो तो आपको आसानी से बारह से लेकर चौदह किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो देखने को मिल जाएगी। और अगर आप इस पिकअप ट्रक को खाली चला रहे हो तो आपको आसानी से सोलह से लेकर अठारह किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो इस पिकअप ट्रक से मिल जाएगी। और यहाँ पर बात करें फ्रंट सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में दो पत्ता फ्रंट सस्पेंशन देखने को मिलते हैं और आपको रेयर में दस पत्ता पीछे सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं और ये काफ़ी अच्छा लोड आसानी से कैरी कर सकते हैं। tata intra v50 की लेंथ के बारे में अगर बात करें तो इस पिकअप ट्रक की चार हजार सात सौ चौंतीस एम की लेंथ है, छब्बीस सौ एम का व्हील बेस है और यहाँ पर 1620 mm की इस पिकअप ट्रक की विड्थ है। यहाँ पर बात करते हैं फ्यूल टैंक के बारे में तो आप इस पिकअप ट्रक में 35 लीटर के आसपास आसानी से डीजल भर सकते हैं और यहाँ पर काफ़ी अच्छी ड्राइविंग रेंज आपको इस पिकअप ट्रक से देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा स्पेस tata intra v50 में देखने को मिलती है। तो दोस्तों आपको ये वाला पिकअप ट्रक कैसा लग रहा है ये आपको मैं जरूर कमेंट करके बताना है। अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग या इस पिकअप ट्रक के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपका तभी रिप्लाई कर दूँगा। और गाइज अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चले गाइज आपसे बहुत ही जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।